क्या हुआ भाभी, इतनी रात में दरवाजे पर क्यों खड़ी हो? सब ठीक तो है ना? कहाँ ठीक है सब कुछ। रात के दस बजने को आए हैं, तीनों बहुओं के आने की राह देख रही हूँ। पिछले एक घंटे से फोन पर यही बोल रही हैं कि रास्ते में हैं, आ रही हैं। अशोक, विनोद, सुबोध भी कई फोन मिला चुके हैं। माँ जी, आपका दूध गर्म करके कमरे में रख दिया है, आप पी लेना। ठीक है बड़ी बहू। माँ जी, ये सुबह के लिए चने भिगो रही थी, देखना इतने ठीक रहेंगे। हाँ हाँ, इतने बहुत हैं, भिगो दे। क्या हुआ माँ जी, ताई जी परेशान दिखाई दे रही हैं। क्या हुआ ताई जी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? मैं ठीक हूँ छोटी बहू, मैं तो बस अपनी तीनों बहुओं के लिए परेशान हूँ। सुबह की गई हुई हैं और अभी तक नहीं लौटी, पता नहीं कौन सी सहेली की जन्मदिन पार्टी में गई हैं। चिंता मत करो ताई जी, आ जाएंगी तीनों। अरे वो देखिए, तीनों आ गई। इतनी देर कहाँ लगा दी तुम तीनों ने, कब से तुम्हारा फोन मिला रही हूँ। ओहो माँ जी, अभी तो दस ही बजे हैं, आप भी ना चिंता में पड़ जाती हो। अब किसी की जन्मदिन पार्टी में जाएंगे तो टाइम तो लगेगा ना। यस भाभी। माँ जी, हम तीनों छोटी बच्चियां नहीं हैं जो आप इतनी चिंता करते हो। आप आराम से सो जाया करो। हुँ? वैसे भी हम तीनों बहुत थके हुए हैं, हमें सोना है। चलो हम तीनों चलकर सो जाते हैं। गुड नाइट सासू माँ। देखा तुमने सुमन, ये तीनों कितनी बेशर्म है। एक तुम्हारी दोनों बहुएं कितनी संस्कारी हैं। मेरे तो करम ही फूट गए जो ऐसी तीन बहुएं मिली। चिंता मत करो भाभी, सब ठीक हो जाएगा। ललिता की देवरानी सुमन की दोनों बहुएं वर्षा और निशा जितनी संस्कारी हैं, उतनी ही ललिता की तीनों बहुएं रजनी, प्रीति और निधि खुले मिजाज वाली हैं। हर समय घूमते फिरते रहना उनकी आदत है।
क्या बात है रजनी, सुबह सुबह तैयार होकर कहाँ जा रही हो? तुम तीनों कल रात भी देर से आई थी, कुछ तो सोचा करो।
अरे इसमें सोचना क्या है, घूमने जाना कोई गलत बात थोड़ी है। आज हम तीनों मॉल घूमने जा रहे हैं। क्या कहा तुम तीनों आज फिर घूमने जा रही हो? इसमें इतना चौंकने की क्या बात है, हम मॉल ही तो घूमने जा रहे हैं। बहू, रोज रोज ऐसे घूमने जाना अच्छी बात नहीं है।
प्रीति माँ ठीक कह रही है, तुम आज रहने दो, कल संडे है, हम सब मिलकर मॉल चलते हैं ना। विनोद भैया ठीक कह रहे हैं, निधि ये ठीक रहेगा।
नहीं नहीं नहीं, हम आप लोग के साथ नहीं जाएंगे, इतनी टोका टाकी करते हो। हाँ, हम तीनों अकेले ही जा रहे हैं, हमें आपके साथ नहीं जाना। रजनी, प्रीति और निधि तीनों किसी की बात नहीं सुनती और अकेले घूमने चली जाती हैं। तभी वर्षा और निशा आ जाती हैं। ताई जी, कल सुबह ग्यारह बजे का टाइम सत्यनारायण भगवान की व्रत कथा का निकला है। मैंने पंडित जी को सब कुछ समझा दिया है। ताई जी, आप एक बार पूजा की सारी सामग्री देख लीजिए, कुछ रह तो नहीं गया? अगर कुछ रह गया होगा तो हम ले आएंगे। देखो तुम सब देखो, ये दोनों कितनी संस्कारी बहुएं हैं और एक वो तीनों किसी की बात नहीं मानती, रोजाना इधर उधर घूमने निकल जाती हैं। घर के कामों से तो कोई मतलब ही नहीं है।
अगले दिन घर में पूजा थी, पर तीनों बहुएँ रजनी, प्रीति और निधि सोकर ही नहीं उठी थी। क्या बात है, घर में पूजा है और ये तीनों अभी तक सोकर नहीं उठी। ताई जी, आप माँ जी के साथ पूजा में बैठो, मैं और निशा भाभियों को बुलाकर लाते हैं। वर्षा और निशा तीनों बहुओं को उठाने चली जाती हैं, पर तीनों उठने का नाम ही नहीं ले रही थी। अब क्या करें निशा, हम तो भाभियों को उठा उठा कर थक गए, पर वो सब उठने का नाम ही नहीं ले रही। हमें ही कुछ करना होगा, ऐसे तो ताई जी बहुत दुखी हो जाएँगी। पर हम कर क्या सकते हैं वर्षा भाभी, ये तीनों तो उठ ही नहीं रही हैं, और अगर हम इनको लिए बिना पूजा में गए तो ताई जी का मन बहुत खराब हो जाएगा। चिंता मत कर, मेरे पास एक आइडिया है। वर्षा निशा के कान में कुछ कहती है और वो दोनों सबसे पहले रजनी के कमरे में जाती हैं। अरे भाभी, जल्दी से उठो ना, पूजा का समय हो रहा है। तुम फिर आ गई। मैंने तुम्हें बोला ना, मुझे ये पूजा वगैरह में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे नींद आ रही है। शायद आपको पता नहीं है, आज पूजा के साथ साथ माजी और ताई जी ने एक प्रतियोगिता भी रखी है। अच्छा, इसका मतलब इन सबको उस प्रतियोगिता के बारे में कुछ नहीं पता। हाँ, लगता तो ऐसा ही है, तभी ये सब अभी तक सो रही हैं। इसका मतलब प्रतियोगिता में मिलने वाला इनाम हम दोनों का होने वाला है। वर्षा और निशा की बात सुनकर रजनी के कान खड़े हो जाते हैं। कौन सा इनाम? तुम ये किस प्रतियोगिता की बात कर रही हो? अरे आपको नहीं पता, ताई जी और माँ जी ने कहा है कि हम पाँचों बहुओं में से जो भी बहुएँ सबसे पहले आज की पूजा में पहुंचेंगी उन्हें सोने का हार उपहार में मिलेगा। क्या सोने का हार? फिर तो मैं इस पूजा में सबसे पहले पहुँचना चाहूँगी। वो प्रीति और निधि से भी यही बात कहती हैं। तीनों बहुएँ जल्दी जल्दी तैयार होकर पूजा में पहुँच जाती हैं। तीनों बहुओं को पूजा में शामिल देखकर ललिता और सुमन दोनों ही हैरान रह जाती हैं। वर्षा और निशा मन ही मन मुस्कुरा रही थी। उनकी तरकीब काम कर जाती है। तीनों बहुओं ने इतना मन लगाकर पूजा की कि मानो आज पूजा का सारा फल वो लेकर ही रहेंगी। पूजा खत्म होने के बाद रजनी, प्रीति और निधि इनाम मांगती हैं। कौन सा इनाम? मैं कुछ समझी नहीं। ताई जी, वो अभी जैसा जैसा मैं कहती हूँ वैसा वैसा आप कर देना। हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, वो इनाम अभी रुको, मैं इन तीनों को एक एक सोने का हार देती हूँ। ललिता तीनों बहुओं को सोने का हार देती है, पर आज पूजा में तीनों बहुओं को लाने का सारा क्रेडिट तो वर्षा और निशा का ही था। इसीलिए जब वर्षा और निशा अपने कमरे में थी तो ललिता उनके कमरे में जाती है। वर्षा बहू, निशा बहू, तुम दोनों भले ही सुमन की बहुएँ हो, पर तुम दोनों मुझे भी पूरा मान सम्मान देती हो। आज तुम्हारे कारण मेरी तीनों बहुएँ सत्यनारायण की पूजा में सम्मिलित हुई थी, जिसका सारा श्रेय तुम्हें जाता है। तीनों बहुओं के पूजा में सम्मिलित होने से आज मैं सचमुच बहुत खुश हूँ। ये लो, एक एक सोने का हार मैं तुम दोनों को भी देती हूँ। रजनी अपनी सास ललिता और वर्षा निशा की बातों को सुन लेती है। उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो प्रीति और निधि के पास जाती है और सारी बात बताती है।
वर्षा और निशा हमारे बारे में कितना सोचती हैं। अगर हम भी उनके जैसे बन जाएँगे तो हमारा कितना मान सम्मान बढ़ जाएगा। हाँ भाभी, आज पूजा में माँ जी कितनी खुश थी। हम तीनों ने सचमुच बहुत गलती की है। हर समय घूमना, फिरना इधर उधर मस्ती करना, पर असली खुशी तो परिवार के साथ समय बिताने में है, न कि अकेले घूमने फिरने में। तुम सही कह रही हो, हमने कभी भी अपने परिवार को समय नहीं दिया। हमारे पति हमसे कितनी बार कहते हैं कि साथ में घूमने चला करो, पर हम हमेशा उन्हें मना कर देते हैं। माँ जी भी तो कितना सोचती हैं हमारे बारे में, और आज वर्षा और निशा ने भी हमारे लिए ही सोचा। कोई बात नहीं, अब हम तीनों भी माँ जी को खुश करने की पूरी कोशिश करेंगे। शाम को पड़ोस में कीर्तन में जाना था। वर्षा और निशा बहुत देर से दिखाई नहीं दे रही थी। अरे भाभी, ये वर्षा और निशा कहाँ रह गई हैं? कीर्तन के लिए देर हो रही है। किसी के घर भोग पड़ने पर जाओ तो अच्छा नहीं लगता। थोड़ी देर पहले जाकर बैठना चाहिए और फिर वर्षा और निशा तो भजन भी गाती हैं। उन्होंने स्पेशल बोला था कि उन दोनों को साथ में ज़रूर ले जाए। पता नहीं रजनी, प्रीति और निधि कीर्तन में जा भी रही है या नहीं। मुझे उनसे उम्मीद। ललिता की बात मुँह में ही रह जाती है क्योंकि उसके सामने वर्षा और निशा के साथ साथ रजनी, प्रीति और निधि भी कीर्तन में जाने के लिए तैयार खड़ी थी। प्रीति, निधि, तुम सब मेरे पीछे पीछे भजन में बैग ज़रूर देना, वरना मैं अकेले गाते हुए थक जाती हूँ। अरे भाभी, आप चिंता मत करो, आज हम पाँचों बहुएँ मिलकर कीर्तन में ऐसी रौनक लगाएँगी कि मोहल्ले वाले देखते रह जाएँगे। ललिता सचमुच चौंक जाती है कि आज सूरज कहाँ से निकला है कि उसकी तीनों बहुएँ कीर्तन में जाने के लिए रेडी हुई हैं। पाँचों बहुएँ मिलकर कीर्तन में भजन गाती हैं। पड़ोसी भी उन पाँचों बहुओं के भजन सुनकर बहुत तालियाँ बजा रहे थे। पड़ोसन भी बहुत खुश थी कि उसके घर कीर्तन में पाँचों बहुओं ने रौनक लगा दी थी। उस दिन से ललिता की बहुएँ भी सुमन की बहुओं की तरह संस्कारी बन गई। रमा, मधु और सुधा आशा देवी की तीन सरकारी बहुएँ। रमा पेशे से सरकारी वकील थी, मधु एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थी और छोटी बहू सुधा एक सरकारी बैंक में नौकरी करती थी। तीनों बहुएँ नौकरी वाली थीं, इसलिए तीनों ही पूरा दिन व्यस्त रहती थीं। इसी वजह से रोज़ाना किसी न किसी बात पर तीनों बहुओं में लड़ाई हो ही जाती थी, खासकर तब जब होता था इतवार, यानी कि संडे। क्या बात है आशा जी, आज सुबह सुबह सब्ज़ी मंडी होकर आ रही हो? <laughs> आज इतवार है ना, बहू बेटे देर से सोकर उठेंगे, सोचा घर पर क्या करूँ, मंडी ही हो आती हूँ। अच्छा अच्छा, आज तो तीनों बहुओं की छुट्टी होगी, चलो बढ़िया है, तीनों बहुएँ सरकारी नौकरी वाली हैं। वैसे तीनों ही काम वाली हैं तो आपस में बर्तन खड़क ही जाते होंगे। अरे नहीं नहीं, मेरी तीनों बहुओं में बहुत प्रेम है, उनमें कभी कोई लड़ाई नहीं होती। अभी तक तो सब उठकर अपना अपना काम निपटा चुकी होंगी। अपनी वकालत घर में मत झाड़ो भाभी, मैं भी बड़े स्कूल में प्रोफेसर हूँ, मुझे भी गणित आती है।
आलू के पराठे में प्याज नहीं डलेंगे, सिर्फ़ आलू पराठा ही बनेगा। अच्छा मैं भी देखती हूँ कि तुम आलू के मसाले में प्याज कैसे नहीं मिलाती हो। तुम अकेले आलू का पराठा खाने वाली नहीं हो, हम सब हैं। अरे तो किसने मना किया? छह आलू हैं, दो दो तीनों के हो गए, ये दो मेरे, ये दो मेरे। ओहो, बहुत बढ़िया। खुद दोनों ने बढ़िया बढ़िया आलू रख लिए और मुझे ये गले हुए खराब दे दिए। बड़ी चालाक हो आप दोनों तो। अरे, मैं भी बैंक में नौकरी करती हूँ, सारा हिसाब किताब मुझे भी पता है। ये आधा आलू खराब है, ये मैं क्यों रखूँ? मैं अपना आलू नहीं दूँगी। मैं भी क्यों दूँ? इतनी मुश्किल से संडे आता है। आलू पराठे खाने का ये मौका मैं क्यों छोड़ दूँ? आलू तो मैं लेकर ही रहूँगी। देखती हूँ कौन मुझे रोकता है। हे भगवान, मैं मोहल्ले में कहती फिरती हूँ, मेरी तीनों बहुएँ गऊ हैं, मुँह में जबान नहीं है, तीनों में प्रेम है, पर यहाँ तो एक आलू के लिए महाभारत छिड़ी हुई है। इतनी बड़ी सरकारी नौकरी करने वाली हो तुम, पर लड़ाई बिल्कुल बच्चों की तरह लड़ती हो। थैले में आलू रखे हैं, उबाल लो जितनी मर्ज़ी। पता नहीं मेरे इस दुनिया से जाने के बाद। आशा के इतना कहते ही तीनों बहुएँ उसके मुँह पर हाथ रख देती हैं। माँ जी, आज कह दिया, आगे से ना कहना। सॉरी माँ जी, आप ऐसी बातें मत करो। आपके बिना हम तीनों अधूरी हैं माँ जी, आगे से ऐसी बातें मुँह से मत निकालना। फिर क्यों लड़ती हो तुम तीनों? देखो, जिस घर में प्यार होता है वहाँ भगवान का वास होता है, इसलिए आपस में प्रेम से रहा करो। आशा देवी अपनी तीनों बहुओं को ऐसी ही प्रेम भरी सीख देती रहती थी। उसके बाद तीनों बहुएँ मिलकर एक साथ नाश्ता बनाती हैं। रोज़ाना की तरह वही खट्टी मीठी नोकझोंक के बीच आशा देवी की बदौलत तीनों बहुओं में आपसी प्यार बना हुआ था। आशा देवी की ननद मनोरमा कुछ दिनों के लिए रहने आ जाती है। मनोरमा स्वभाव से चुगलखोर और झगड़ालू है, पर क्या करे, है तो आशा देवी की ननद ही ना। आशा भाभी, कहाँ हो? मैं तो कब की बाल धोकर बैठी हूँ, तुम्हारी बहुएँ कहाँ हैं? मुझे चाय नाश्ता कौन सी बहू देगी? जी जी रुको, मैं तुम्हारे लिए पोहा और चाय बनाकर ला रही हूँ। बुआ जी पाए लागू, मैं चलती हूँ, आपको शाम को मिलूँगी। मैं भी चलती हूँ बुआ जी, प्रणाम। ओहो, मुझे भी आज लेट हो गया। मधु भाभी रुको, मुझे अपनी स्कूटी पर जरा बस स्टैंड तक छोड़ देना, आज कैब बुक ही नहीं हो रही। ये बढ़िया बात रही, तीनों बहू में काम पर निकल गई, अब तुम सारा घर का काम करोगी। तो क्या हुआ जीजी, सफ़ाई बर्तन वाली लगी हुई है, घर का काम करने में हर्ज थोड़ी है। तुम तो ऐसे ही चिंता करती हो। ये लो पोहा और चाय लो, बाकी सब चिंता छोड़ दो। मनोरमा की बुरी आदत चुगली करने की बाज कहाँ आने वाली थी। जब आशा ने उसकी बात को अनदेखा कर दिया तो वो तीनों बहुओं को भड़काने लगी। अरे रमा बहू, क्या कर रही हो? अंदर आ जाऊँ? हाँ हाँ बुआ जी, ये भी कोई पूछने की बात है, आपका अपना घर है, कहीं भी आओ जाओ। अच्छा, अलमारी में कपड़े लगा रही हो। हम्म सचमुच, कितना थक जाती हो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है बुआ जी। वो कल मधु ने मशीन लगाई थी तो कपड़े धोकर रख दिए थे, वही तय लगा रही हूँ। अच्छा तभी मधु का मुँह बना हुआ था। बोल रही थी सारा दिन अकेले काम में लगी रहती हूँ। वो प्रोफेसर है ना तो जल्दी घर आ जाती है, इसलिए वो ज़्यादा काम करती है। अच्छा ऐसा कहा? पर ऐसी तो कोई बात नहीं है। मैं और सुधा, हम दोनों भी तो इतना काम कर लेती हैं। मधु फालतू की बातें कर रही है। रमा को भड़काने के बाद मनोरमा ने मधु और सुधा को भी झूठ मूठ की पट्टी पढ़ा दी। क्या? रमा भाभी और सुधा ने ऐसा कहा? उनसे ज़्यादा घर खर्च में पैसे मैं लगाती हूँ। उन दोनों की इतनी हिम्मत ये कहने की कि वो मेरे से ज़्यादा घर खर्च करती हैं। आपको पता है बुआ जी, कितनी बार रमा भाभी और सुधा के जन्मदिन एनिवर्सरी पर मैंने महँगे महँगे तोहफे लाकर दिए हैं। अच्छा हुआ बुआ जी, आपने मुझे बता दिया, ये दोनों मेरे बारे में क्या सोचती हैं। मनोरमा तीनों बहुओं में फूट डाल चुकी थी। तीनों बहुओं के व्यवहार में फ़र्क साफ़ दिखाई दे रहा था। ये तीनों को क्या हो गया है? आज इतवार के दिन घर में इतनी शांति कैसे बनी हुई है? रमा बहू, क्या हुआ? आज रसोई में कुछ स्पेशल नाश्ता नहीं बनाना क्या? मुझे नहीं पता माँ जी, मैंने अपने और सुधीर के लिए छोले भटूरे मंगवाए थे, हमने वही नाश्ता कर लिया है। रमा भाभी, बहुत ज़्यादा इतराने की ज़रूरत नहीं है। हमने भी स्पेशल अमृतसरी कुलचे मंगवा कर खा लिए हैं। हमारा भी आज संडे है। सुनील और मैं मूवी देखने भी जा रहे हैं। हम्म मैंने भी जलेबी समोसे खाए हैं। खुद कमाती हूँ, किसी का दिया नहीं खा रही। मैंने और रवि ने हैवी नाश्ता किया है, बढ़िया, कितने दिनों बाद। ये हो क्या रहा है इस घर में? एक दूसरे से सीधे मुँह बात करने को तीनों तैयार ही नहीं है। ज़रूर कुछ गड़बड़ है। नहीं तो ये तीनों मेरे से इस तरह बात नहीं करती। और ये मनोरमा जीजी कहाँ गई है? बड़ी देर से दिखाई नहीं दे रही। लगता है कमरे में होंगी। उनकी चाय वहीं दे आती हूँ। अरे, मैंने भाभी की तीनों बहुओं में ऐसी फूट डाली है, ऐसी फूट डाली है कि पूछो मत। बड़ा इतरा रही थी तीनों बहुओं को लेकर। ओह, इसका मतलब ननद जी ने मेरे घर में आग लगाई है। इनका पर्दाफाश मैं ही करूँगी। मनोरमा की आदत थी फ़ोन पर हर बात अपनी बेटी को बताने की। आशा देवी ने एक दिन अपने मोबाइल का ऑडियो रिकॉर्डर ऑन करके मनोरमा के कमरे में रख दिया और जानबूझकर मनोरमा से बातों बातों में बात करने लगी। भाभी, तुम मुझे पहले कहती तो मैं बहुत पहले ही ये काम कर देती। अब तुम अपना दुख मुझसे कह रही हो कि तुम अपनी तीनों बहुओं से तंग आ चुकी हो, उनकी सेवा करके तुम थक जाती हो। चलो, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारी तीनों बहुओं में फूट डाल चुकी हूँ। मनोरमा सारी सच्चाई बोल देती है कि कैसे उसने रमा, मधु और सुधा से एक दूसरे के लिए चुगली की थी। आशा तो यही चाहती थी कि सच्चाई सामने आए और वो मौका देखकर अपनी तीनों बहुओं के सामने अपनी ननद मनोरमा की सच्चाई सुना देती है, जिसे सुनकर तीनों बहुओं की आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो एक दूसरे की तरफ़ देखने लगती हैं।
मनोरमा शर्म से लज्जित हो जाती है और वापस अपने घर चली जाती है। मुझे अपनी तीनों बहुओं पर नाज है। तुमने किसी के भड़काने पर अपने ही घर में फूट डाल दी। मैं तो दुनिया से कहती हूँ, मेरी तीनों बहुएँ बहुत समझदार हैं। उनमें आपस में एकता है। कभी भी किसी के भड़काने में मत आना, नहीं तो घर को टूटते देर नहीं लगती। हमें माफ़ कर दीजिए माँ जी, आज के बाद हम ये गलती दोबारा कभी नहीं करेंगे। तीनों बहुओं में फिर से एकता हो जाती है और आशा देवी का परिवार टूटने से बच जाता है।